नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Quality and Fact for UPSC Net के मेरे इस YouTube चैनल पर दोस्तों CBSC Net previous year question paper के अंदर ये मेरा 11 लेक्चर है और इसमें मैं जून 2012 की question paper को आपके सामने discuss करूँगा तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को सबसे पहला question है कौनसी पुस्तक Karl Marx ने नहीं लिखी दोस्तों Science of Logic ये बुक लिखी है Heagle ने ठीक है तो ये बुक Karl Marx ने नहीं लिखी है Next question है व्यक्ति अपने उपर अपनी देह और दिमाग पर संप्रभू है ये कथन किसका है ये है J.S. Milka J.S. Milka ये कथन है Question number 3 रजनी कोठारी की Politics in India नामक पुस्तक किस पद्धती के आधार पर लिखी गई है दोस्तों ये लिखी गई है Structural Functional Approach के उपर Structural Functional Approach इसमें यूज की गई है और Structural Functional Approach गैब्रियल आमंड ने इसको बनाया था विकास शील देशों के अध्यान के लिए तभी ये इंडिया पे यूज की है इन्होंने अरस्तु की उपेक्षा करने वाला पहला आधुनिक राजनीतिक विचारक कौन है पहला आधुनिक राजनीतिक विचारक है मैक्यावली हब्ज ने भी इनकी अवहेलना की है या उपेक्षा की है लोक ने भी की है और बोंदा ने भी की है तो सबसे पहले थे मैं क्या वली सरवहारावर्ग की तानाशाही का विचार दिया है माक्स ने कॉमिनिस्ट पार्टी की निव रखी थी लेनिन ने माक्स का कहना था कि समाजवादी जब करांती आएगी तो मजदूर शाषन करेंगे लेकिन लेनिन पहले थे जिन्नोंने संशोदन किया और बोला कि कॉमिनिस्ट पार्टी राज करेगी ना कि मजदूर बहु केंदरिता से जुड़े हैं टॉगलियारी तो पाच का करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा A A is the correct answer of fifth question Question number 6 इसमें भी सूची एक को सूची दो से आपको मिलाना है बीश्वी श्ताब्दी का जेकोणिज्म जेकोबिनिज्म इससे जुड़े हैं M.N. रोय स्वेचिक निर्धनता मतलब अपने आप अपने आपको निर्धन बनाना इसका मतलब है गांधी स्वेचिक निर्धनता से जुड़े है गांधी जिस प्रकार से वो खुद भी मतलब धोती कुर्टा पहन के हाला कि उनके पास सब कुछ वेवस्ता है थी उन्होंने स्वेचिक निर्धनता को अपनाया और इन्होंने ट्रस्टी शिप का जो सिधानत दिया है वो भी इसी पर अधारित है मैं हिंदू के रूप में जनम लूँगा परंतु मरूँगा नहीं तो ये था अंबेटकर का उन्होंने हिंदू के रूप में जनम लिया था लेकिन बौध धर्म अपना के उनकी प्रिट्टी हुई थी विकास का एकिकरित सिधानत है अरविंदू का और ये विकास का एकिकरित सिधानत आपने एक बार देख लेना है बहुत ही important है और इन्होंने राष्ट्रेता का भी एकिकरित सिधानत दिया है मतलब राष्टरिता बिभिन बिभिन विचारों को मानने से नहीं आएगी ये एकी करित होनी चीए सेंट्रलाइज होनी चीए सारा का सारा तो 6 का करेक्ट आंसर होगा B B is the correct answer Question number 7 गांधी जी ने अपनी व्याख्या की है दार्शनिक अराजकतावादी के रूप में तीन से चार बार ये कोश्चन आया है परस व्यापी मतेक्य के सिधान के की वकालत किसने की ये परस पर व्यापी मतेक्य का मतलब है जिसमें बहुत सारे लोगों के विचार आपस में मिलते हों तो ये जॉन रोल्स ने सिधान दिया है अपने वेल्स ओफ इग्लोरेंस के अंदर अज्यानता के परदे के अंदर निम्नांकित में से किसने सामान्य विवस्ता सिधान की अवधाना को सबसे पहले विक्सित किया तो ये है लुडविंग वॉन फटरलानफी और ये एक बाइलोजिस्त है तो सबसे पहले ये बाइलोजी में आई थी और रोबर्ट के मर्टन रोबर्ट के और मर्टन इन्होंने स्ट्रक्शरल फंक्शनल एप्रोच यूज़ किये सोशोलजी के अंदर और टेलकोट पॉसंस ने भी सिस्टम एप्रोच यूज़ की है सोशोलजी के अंदर संदचनात्मक प्रकार्यवाद को पधधी के रूप में किस राजनीती का अध्यन करने के लिए विक्सित किया गया था तो दोस्तों मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ गैब्रियल आमंड इसको विकास शिल्देशों की राजनीती के अध्यन के लिए विक्सित किया था क्वेशन नमबर 11 सी राइट मिल की पुस्तक दी पावर एलीट यहाँ पे देखवा आप दी पावर एलीट किसकी समकालीन राजनीती का अध्यायन है पावर एलीट 1956 में लिखी गई है अमेरिका उस टाइम पावर में था और वहाँ पे जो एलीट थे वो किस तरीके से राजनीती में आ रहे थे उसका इसमें वर्णन किया गया है 1956 के अंदर तो यह USA के उपर है निम्दांकित मैंसे किसने इंगलेंड के अपने अध्यायन के आधार पर राजनीति विकास में संकट की पहचान की यह संकट की पहचान राजनीतिक विकास में लुशन पाई लुशन पाई आपके लिए बहुँ जादा important हो गया है ECD model भी इन्होंने ही दिया है ठीक है और ECD model क्या है equality, capacity और differentiation और ये तीनों के तीनों जो part है तीनों के तीनों जो ये तत्तो है ये development के लिए ही है अगर किसी राज्ये में equality है समाज के अंदर सभी व्यक्तियों में तो वो political development का सुचग है अगर किसी समाज में capacity है for example एक समाज की capacity है कि वो सो लोगों को दिन में खाना खिला सकता है अगर वो खिला रहा है अगर capacity है सो लोगों को खिलाने की और खिला भी रहा है तो political development हो रहा है ठीक है और differentiation अगर समाज के अंदर for example इंडिया में तीन प्रकार की विवस्ता हैं कारेपाली का विदानपाली का और नियापाली का अगर ये differentiation है तीनों के अंदर अगर राज कारेपाली का अपना काम कर रही है विदानपाली का अपना काम कर रही है और नियापाली का अपना काम कर रही है मतलब differentiation है तो political development है अगर ये तीनों सही रूप से नहीं चल रहे है तो political decay है या राजनीतिक विकास में क्या है संकट है आई होप आपको ये अच्छे से समझाया होगा और ये बहुत ज़्यादा important है इसको आप ignore नहीं करना ECD model of Lucian pie question number 13 निमलिखित में से कौन सा युग्म सही रूप से समयलित नहीं है CW mill CW mill power elite ठीक है उपर भी आगया है नीचे भी आगया है ऐसे question मतलब golden chance है आपके सामने इस type के question अगर आते हैं TB bottom war TB bottom war ने लिखिये elite and society parato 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 ने नहीं लिखी the ruling class लिखी है Moscow ने ठीक है the ruling class लिखी है Moscow ने और और गेटावाय गैसट ने लिखी है the revolt of masses तो इसका सही आंसर होगा C अधिकारी गण एक दूसरे के लिए कारेकस रिजन करते हैं यहाँ नियम निमलिखित में से किसने प्रतिपादित किया है यह क्या था एन परकिसंस ने निमलिखित में से कौन सा युगम सही नहीं है USA में दोहरी नाग रिखता है बिलकुल सही बात है भारत में विधी द्वारा स्थाफित कारेव विधी है बिलकुल सही बात है अस्ट्रेलिया में सरकार का एक आत्मकृप नहीं है और स्विजलेंड में महुल कारेव पाली का है और वहां की जो एक्जेगेटिव है कारेव पाली का है वो साथ सदस्य है तो इसका करेक्ट आंसर है C C is the wrong answer मिचल्स का अलपतंतर का लोह नियम अब ये अलपतंतर का लोह Iron law of oligarchy का नियम है नाजी पार्टी पे जर्मनी की जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी थी उसके उपर ये आधारित है 16 का करेक्ट आंसर है A Question number 17 Montescue का सत्ता की प्रिथकता का सिधान्त मुख्य रूप से किस पे आधारित है ने सत्ता की प्रिथकता का सिधान्त क्यों दिया क्योंकि अगर सत्ता एक व्यक्ति के हाथ में आ जाएगी तो क्या स्वतंतरता खत्रे में पढ़ जाएगी लोगों की ठीक है For example, अगर एक ही व्यक्ति के हाथ में Economic power और Political power आ जाती है तो वो निरंकुष हो जाएगा और वहाँ पे क्या है लोगों की स्वतंतरता खत्रे में आ जाएगी है ठीक है Question number 18 सूचना प्रद्योगी की ने स्टाफ एजन्सी को अपरिहारे बना दिया है बिलकुल सूचना प्रद्योगी की ने आ परिहारे है मतलब इसके बिना काम चली नहीं सकता है स्टाफ एजन्सी लाइन एजन्सी को निरंड़े लेने में साहता करती है दोस्तो सूचना प्रद्योगी की यहाँ पे बहुँ जादा important है इसके उपर focus किया गया है लेकिन नीचे कहीं भी सूचना प्रद्योगी की बात नहीं की गई है तो इसका correct answer यहाँ पे होगा B, A और R दोनों सही है लेकिन R, A की सही व्याक्या नहीं है आतंकवाद पर युद की घोशना करते हुए अमेरिका ने बलपूर्व कहा देखो, बलपूर्व कहा forcefully कहा कि जो राज्य अमेरिका के साथ नहीं है वे इसके विरोध में मतलब जो आतंकवाद के उपर अमेरिका का साथ नहीं दे रहे हैं उसकी हां में हां नहीं मिला रहे हैं तो वो क्या है अमेरिका के विरोध में तो reason क्या बोड़ा है आतंक वाद पर युद की स्तिती में अमेरिका ने राज्यों को तटस्त रहने की स्वतंतरता नहीं दी बिल्कुन सही बात यही तो यहां पर बात कर रहा है कि बलपूरुव कहा उसने कि जो साथ में नहीं है वो भी रोध मैं तो उसने तटस्त रहने की स बिल्कुल मानते थे इसलिए नाइंटी थर्टी टू में पूना प्यक्ट हुआ वे गांधी से सहमत है बिल्कुल नहीं पूना प्यक्ट के उपर वो गांधी से बिल्कुल भी सहमत नहीं थे तो इसका करेक्ट आंसर होगा C, A सही, R गलत राष्टपती शाषन केवल सहमत राज अमेरिका में सफल है बिल्कुल अमेरिका में ये बिल्कुल सफल है सहमत राज अमेरिका एक मात्र राज्य है जहां लगू विरोधा भास राष्टपती विवस्था की सफलता को सुनिश्चित करती है बिल्कुल सही यही वो कारण है जिसकी वज़े से राष्टपती शाषन अमेरिका में सफल है, तो इसका correct answer होगा 21 का A. Question number 22, हिंदुस्तान Republic Association के साथ निम्लिखित में से कौन नहीं जुड़े हैं, तो दोस्तों बिल्कुल so simple question है यापे अर्विंदो घोष, दोस्तों आपको पता होगा, अर्विंदो घोष 1912 के अंदर पॉंडिचेरी भाग गे थे, भाग गे थे या चले गे थे, कुछ भी बोल सकते हैं, और आपको बता है Republic Association जो बनी थी, 1922 के आसपास बनी थी, ठीक है, Question number 23, Indian National Congress को संभीधान, अब दोस्तों ये इंडिया का संभीधान नहीं है, इसमें confused नहीं होना, Indian National Congress का जो संभीधान बना है, उसे मास या जन समुह के बीश किस ने पहुँचाया, तो ये पहुँचाया था महात्मा गांदी ने, जो राष्टरी आंदोलन था आपका, उसको मास या जन समुह के बीश गांदी ने पहुचाया था 1921 के बाद, अंतर राज्ये परिशत की निउक्ति करते हैं भारत के राष्टरपती, वो राज्ये बताईए, जिनकी राज्ये की विधान सबाएं, राज्ये की राज्यदानी को छोड़कर अन्यस्थान पर भी, अन्यस्थान पर भी, अन्यस्थान पर ही नहीं है, अन्यस्थान पर भी बैठक करती है, तो यह है जम्मू कश्मीर और महाराष्टर, भारती संविधान का कौन सा संशोधन मंतरियों की संख्या को सीमीद करता है दोस्तों कई तरीके से पूछा गया ये question तो ये है संविधान का 91 एवा संशोधन और इसमें मंतरियों की संख्या 15% तक सीमीद कर दी गई थी Question number 27 निमलिखित में से कौन सी स्मिती भारत में पंचायती राज से संबंदित नहीं है ये है दिनेश गोस्वामी स्मिती ये चुनावी सुधारों से संबंदित थी ठीक है अब आपने साधिक अली स्मिती में कनफ्यूज नहीं होना क्योंकि इसने भी कुछ सिफारिशे यहां पे दी है Question No.28 आपको उप्रधान मंत्रियों को मैच करना है I hope आपने उप्रधान मंत्रियों के लिए कोई ट्रिक बनाई होगी अगर किसी ने बनाई है तो प्लीज उसको मेरे साथ जरूर शेयर करे ताकि मैं उसको सभी के बीच पहुचा सकूँ ज्यादा हमारे बीच उप्रधान मंत्री नहीं हुए चार से पांच उप्रधान मंत्री अभी तक रहे हैं तो सबसे पहले सरदार पल्ला भाई पटेल 1947 से लेके 1950 तक रहे हैं उसके बाद आपके चौधरी चरण सिंग चौधरी चरण सिंग रहे हैं 77 से 79 तक और ये जन्तडल के टाइम पे रहे हैं और मौरार्जी देशाई रहे हैं 1966 से 1969 तक ये रहे हैं और चौधरी देविलाल सबसे लास्ट में रहे हैं तो इसका 28 28 का correct answer यहाँ पे D है दोस्तो 28 का correct answer D है तो मेरा यह करम यहाँ पे गलत हो गया है सबसे पहले एक सर्दार बल्ला भाई पटेल उसके बाद मुरारजी देशा ही रहे है उसके बाद चौधरी चरण सिंग उसके बाद चौधरी चरण सिंग और सबसे इसका कूट गलत दिया है दोस्तो इसको आपने एक बार देख लेना है 28 का एक बार मैच कर लेता हूँ 28 का सर्दार पटेल रहे है 25 अगस्ट 1947 से 15 दिसंबर 1950 तक मौरारजी देशाई रहे है 1967 से 69 तक चौधरी चरण सिंग रहे है 1978 से 79 तक और चौधरी देविलाल रहे है 1991 तो इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे होना चाहिए A चीक है सबसे पहले सर्दार बल्ला भाई पटेल उसके बाद चौधरी चरण सिंग और मुरारजी देशाई फिर भी मुझा confusion लग रही आपने देख ले नायकवारी से Question number 29 भारत की संविदान सभा के अंदर निम्नांकित मैं से कौन अल्पतंतर समूँ था अल्पतंतर मतलब एलीट कौन थे उस टाइम एलीट थे नहरू, पटेल, प्रसाद और आजाद Question number 30 भारती अर्थविवस्ता को बेल गाड़ी पुझीवाद किसने कहा बुलकोक कैप्टेलिजम ये वोला था लोइड एम एवं रुडॉल्ट ने Question number 31 राष्टरिय राज्य एवं स्थानिय सरकार की कारेकारी शाखाओं की गतिवीधियों के रूप में लोग परशाशन की व्याख्या किसने की ये की थी हर्बट ए साइमन ने Question number 30 लोग लेखा समिती पब्लिक एकाउंट कमेटी के अंदर कितने सदसे होते हैं तो दोस्तों इसमें 15 लोग सभा से होते हैं और 7 राजी सभा से टोटल 22 है Question number 33 नियंतरन का दाएरा या नियंतरन के क्षेतर को निमलिखित रूप में भी जाना जाता है ये है Military Type of Formanship कि मतलब एक Major के अंदर या एक General के अंदर कितने लोग आएंगे नियंतरन का क्षेतर कितने लोग वोग आऊगा तो ये Military Type of Formance से निकला है नोकरशाही शब्द का सबसे पहले प्रियोप किया था विसंडी गूरने ने Staff Agency का सही कार्य कौन सा है Staff Agency क्या है मुख्य कारेपालिका को परामर्ष देती है समाजों के बारे में रिक्स के परिप्रेक्षे के संबंद में निम्नांकित कथनों में से कौन सा सही नहीं है सही नहीं है ये है विवर्तनिय समाजों में आरूप्य मूल्य पाए जाते हैं ये गलत है उन्होंने बोला है कि जो एकिकरित समाज होता है वो पारंपरिक होता है जो पारंपरिक समाज होता है वो एकिकरित होता है एक दुसरे के साथ घुला मिला होता है ठीक है अपने दिखा भी होगा जहां पर पारंपरिक समाज होता है लोग बहुत जादा घुल मिलकर रहते है विक्सित समाज विवरतनिय होता है बिल्कुल सही बात विक्सित समाज जैसे कि अमेरिका अमेरिका को उ पॉस्ट नमबर 37 संचार के अनुपचारिक चैनल को निम्लिखित नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों यह मैं पहले ही आपके सामने डिसकस भी कर चुका हूँ ग्रैप वाइन। प्रोचसाहन प्रणाली को मशीनी मोडल भी बूला जाता है। चैस्टर बरनार्ड ने दिया है सुविक्रिती का क्षेत्र। अगर सुपर्वाइजर के द्वारा दिये गए आदेश, वरकर की, वरकर सुविकार करते हैं। वरकर के अगर वो इंटरस्ट में हैं तभी वरकर उ जदरवाइज वो उसको इग्नोर कर सकता है। यही है सुविक्रिती का क्षेत्र। इसके उपर मैंने अलग से वीडियो भी बनाई हैं आप उसे भी देख सकते हैं। हेंरी फ्योल ने दिया है स्केलर। स्केलर ठीक है स्केलर प्रोसेस के साथ मूने और रिले भी जुड़े हैं। फ्रेडरिक हर्सवर्ग यह है असंदोशकारी हाइजीन थियोरी दिया है। इसके उपर मेरी अलग से वीडियो है। आप उसको देख सकते हैं मोटिवेशन थियोरी के अंदर। तो क्षेट नुबर 38 का करेक्ट आंसर होगा। दी। दी इस दा करेक्ट आंसर। क्षे नुबर 39 किसने कहा कि बजट कीमत की नत्यों के साथ लक्षों का क्रम है। यह है विल्डावस्की विल्डावस्की ने कहा है। समिधान का कौन सा अनुछे संसत को अखिल भारतिय सेवाओ की स्थापना की शक्ति प्रदान करता है। तो यह आर्टिकल 312 और यह राज्य सभ का विशेशा दिकार है नई अखिल भारतिय सेवाओ को स्थापित करने की। तो अभी हमार पास तेन प्रकार की अखिल भारतिय सेवाओ हैं। आप लोगों को पता होगा IAS, IPS और IFS है Indian Forest Service इसको आप Foreign Service के साथ confuse नहीं करना। Question No. 41, निमलिखित में से ब्रिटन वूड्स सम्मेलन के परिणाम सुरूप क्या आया था आप सभी को पता होगा विश्व बैंक और अंतराश्टी मुद्राकोष ब्रिटन वूड्स सम्मेलन 1945-1945 की वज़े से आया। हैंस जे मुर्गेंटो के यथारवाद का मूल, भूत, सिधान, निमलिखित में से कौन सा नहीं है तो ये है राजनितिक, सारोगोमिक, नेतिक मुल्यों द्वारा शाशित होती है। उन्होंने बोला है कि राजनिति में नेतिक मुल्यों का कोई काम नहीं है तो इसका करेक्ट आंसर डी, मार्शल प्लान, मार्शल प्लान किस से संबन्दित है, ये है पश्चिमी यूरोपियन अर्थ विववस्ताओं को पुनर निर्मित करना, जो सेकेंड वर्ड बोर के कार पश्चिमी यूरोपियन देशों में हानी हुई थी, उससे उबरने के लिए ये योजना चिलाई गई थी, सेयुक तराश्टर सुरक्षा परिशद में रूस कोस्थाई सदस्यता किसी योग्यता के अधार पे दी गई है, विश्वे मैं दुत्य सर्वाधिक शक्तिशाली देश नहीं बच गया ही है, ठीक है, तो ये है, रूस को मिली थी, पूर्व सोवियत संग यूनियन का ये अधिकारी है, कोश्चन नमबर 45, कैनेथ वोल्ड्स ने नव यथार्वाध का मुख्यतर क्या दिया है, इन्होंने बोला है, जो स्ट्रक्चर होते हैं, वो करता से मह तो पूर्ण है, कोश्चन नमबर 46, अपने पड़ोसी देशों के प्रती भारत की निती का अपारस परिक्ता का सिधान्त किस बात पर निर्भर करता है, अब ये है अपारस परिक्ता का सिधान्त, तो ये है, इसका है, बी, पड़ोसी देशों के साथ पारस परिक्ता के बिन संबंदों को सुधारना यहाँ पर पारस पर रिक्ता दिया है न तो पारस पर रिक्ता के बिना का मतलब है और पारस पर रिक्ता Question number 47 इसमें कालानुक्रम में आपने रखना है और यह आप यहाँ पर देख रहे होगे यह pattern change हुआ है 2011 से पहले क्या है 8 से 10 Question आते थे यहाँ पर सिर्फ 3 Question काल क्रम में करने की लिए आया है तो देखते हैं भारत रूसी में 3 संबंद 1971 में हुआ था जब अमेरिका ने अपने जहाज भेजे थे पाकिस्तान की साहता के लिए पोकरन में भारत का प्रतम आणविक समझोता हुआ था 1974 में क्यूबा संबंदी मिसाइल संकट हुआ था 1961 में भारत के संदर्शनात्मक समायोजन कारेकरम को अपनाना तो ये भारत ने 1991 में अपका LPG को अपनाया था तो इसका सही काल करम होगा 1, 3, 2, 4 1, 3, 2, 4 1, 3, 2, 4 यहाँ पर कहीं भी नहीं है तो मुझसे कुछ गलती हुई है इसका मतलब हम बिल्कुल सही सबसे पहले तो क्यूबा संबंदी मिसाइल संकट हुआ है 3, 1, 2, 4 3, 1, 2, 4 तो इसका करेक्ट आंसर है B Question number 48 विश्व व्यवार संगठन WTO पैर्वी करता है कि मुक्त व्यवार सब के लिए समरिदता लाता है इसलिए इसे बढ़ावा दिया जाना जाए बिल्कुल सही बात है व्यवार की प्रणाली के जरिये देशों का वैश्विक अर्थ विवस्ता के साथ एकी करण उन्हें वस्तूओं का बाहर निर्यात करने तथा अपनी जरूरत की वस्तूओं का आयत करने में सहायता करता है तो इसका सही बात है यहापे मुक्त व्यवार की बात की जारी है मतलब टेक्सेशन कम होना चाहिए तो वैश्विक व्यवार के लिए तभी आप अपनी वस्तूओं को बाहर ले जा सकते है निर्यात कर सकते है जब वहाँ पे टेक्सेशन कम हो और मुक्त व्यवार पार हो तो इसका सही आंसर है A Question No.49 सन 2007 में दिल्ली में आयोजित चौध हुए सार्क शिकर सम्मेलन ने किस पर जोर दिया अभी आपके लिए ज़्यादा important नहीं है यह current उस time के लिए हो सकता था तो यह दिया था अंताक्षेत्रिय संयोजन को सुधारने के उपर इन्होंने बल दिया था देखते हैं Question No.50 संयुक्तराष्टर की सामुहिक सुरक्षा विवस्था निमलिखित में से किस सिधान पर आदारित है यह है सभी के लिए एक और एक के लिए सभी दोस्तो आई हो आपको यह लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा और आपको इसमें बहुत कुछ सेखने को मिला होगा दोस्तो मेरे इस वीडियो को बहुत से जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें थेंक्यू थेंक्स फर वाचिंग